Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको one side frill top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया हुआ है। तो देखिए ये फैब्रिक मेरा दो कलर का है, तो इसलिए मैंने डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया हुआ है और एक मीटर मैंने कॉटन का अस्तर लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम अस्तर पर कटिंग करेंगे। तो अस्तर को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने बाईस इंच की रखी है। हम मेन फैब्रिक की लंबाई चौबीस इंच की रखने वाले हैं, तो अस्तर की लंबाई मैंने बाईस इंच की रखी है, दो इंच कम का मैंने अस्तर लिया है। अभी ऊपर से हमें शोल्डर के लिए साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि आगे से हम डीप नेक बनाने वाले हैं और पीछे से हम तीन इंच का गला बनाने वाले हैं। तो शोल्डर मैंने साढ़े सात इंच का लिया है और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी ऊपर से एक निशान हमें चौदह इंच पर लगाना है कमर की चौड़ाई के लिए। यहाँ से हम कमर का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी कमर का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो आपकी हिप का जो भी मेजर है उसका चौथा भाग करना है और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। हिप का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए तीन इंच पर निशान लगाएंगे और पीछे के गले की लंबाई के लिए भी हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और आगे के गले की लंबाई के लिए हमें सात इंच पर निशान लगाना है। तो पीछे के गले की लंबाई तीन इंच रखेंगे और आगे के गले की लंबाई हम सात इंच रखेंगे और पीछे के गले के लिए राउंड शेप ड्रॉ करना है और आगे के गले के लिए हमें वी शेप ड्रॉ कर देना है इस तरह से। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। ऊपर जो बंद वाली साइड है उसे भी हमें कट कर देना है। देखिए मैंने कटिंग कर ली है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है।
तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है और ये हमारे दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी जैसे हमने अस्तर कट किया है बिल्कुल वैसे ही हम मेन फैब्रिक पर भी इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए मैंने मेन फैब्रिक पर कटिंग कर ली है और मेन फैब्रिक की जो लंबाई है वो मैंने चौबीस इंच की रखी है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। तो स्लीव में मैं अस्तर अटैच नहीं करने वाली हूँ, मैं इसमें थ्री फोर्थ स्लीव बनाने वाली हूँ। तो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है और स्लीव की जो लंबाई है वो मैंने सत्रह इंच की रखी है। ये सोलह इंच की हमारी रेडी होगी। और ऊपर से जो स्लीव की चौड़ाई है वो मैंने साढ़े आठ इंच की रखी है। अभी कैप स्लीव की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है खुली हुई साइड से और बंद वाली साइड पर भी हमें ही निशान लगाना है। तीन इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी खुली हुई साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए। इस तरह से दो इंच पर निशान लगाना है और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से जो मेरी स्लीव की चौड़ाई है वो पाँच इंच की है, तो दो इंच मैं एक्स्ट्रा रखूँगी सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने सात इंच पर निशान लगाया है। आपकी स्लीव का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की भी कटिंग कर ली है और ये हमारी दो स्लीव है। तो चलिए अब बढ़ते हैं stitching की तरफ। तो सबसे पहले जो मेन फैब्रिक है उसे सीधा रखना है और उसके ऊपर अस्तर को रखना है और इसके गले में हमें सिलाई लगा देनी है। और सिलाई लगाने के बाद हम अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देंगे और पलटने के बाद इसे चारों साइड से अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लेंगे। अभी बैक वाला पार्ट भी हमें सीधा ही रखना है और उसके ऊपर अस्तर को रखेंगे और इसके गले में सिलाई लगा लेंगे। और सिलाई लगाने के बाद अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देंगे और पलटने के बाद इसे चारों साइड से जॉइंट कर लेंगे सिलाई लगाते हुए। तो देखिए मैंने मेन फैब्रिक के साथ अस्तर को जॉइंट कर लिया है और गले में भी मैंने कवर सिलाई लगा दी है और चारों साइड से मैंने इसे अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लिया है। और इस तरह से मैंने फ्रंट का पार्ट भी रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं मैंने इसे अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लिया है और इस तरह से हमारे दोनों पार्ट रेडी हो चुके हैं। अभी हम इसमें फ्रिल लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले जहाँ तक भी आपको फ्रिल लगानी है वहाँ तक आपको इसका मेज़रमेंट लेना होगा। तो जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं उस तरह से हमें राइट साइड से इसका मेज़रमेंट लेना होगा। तो नीचे की साइड आपको जहाँ तक भी फ्रिल लगानी है वहाँ तक आपको इसका मेज़रमेंट लेना है।
तो इस तरह से हमें एक साइड के गले का मेज़रमेंट लेना है और जहाँ तक आपको फ्रिल लगानी है वहाँ तक आपको मेज़रमेंट लेना है। तो मैं पंद्रह इंच तक की फ्रिल लगाने वाली हूँ। अभी ये मैंने बचा हुआ ग्रे कलर का फैब्रिक लिया हुआ है। इसे पहले हमें डबल फोल्ड कर लेना है। तो इसमें से हम दो फ्रिल कट करने वाले हैं। तो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से फैब्रिक को हमें डबल फोल्ड करके बिछाना है क्योंकि हम इसमें से दो फ्रिल कट करने वाले हैं। अभी जो हमारा पंद्रह इंच का मेज़रमेंट आया था उसे हमें इस तरह से मेज़र टेप को राउंड में फोल्ड करना है। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें मेज़र टेप को राउंड में फोल्ड करना है और जो हमने फैब्रिक को बिछाया हुआ है उसके बिल्कुल सेंटर में हमें इस तरह से मेज़र टेप को रखना है और जो अंदर वाली साइड है वहाँ पर हमें इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। जितना भी हमारा पंद्रह इंच का मेज़रमेंट आया था यानी कि जहाँ तक हम फ्रिल लगाने वाले हैं वहाँ तक हमें मेज़र टेप को इस तरह से राउंड में फोल्ड करना है और एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है बिल्कुल सेंटर में। देखिए इस तरह से। उसके बाद हम इसे डार्क कर लेंगे। इस तरह से राउंड शेप को हमें डार्क कर लेना है। अभी जो आपको फ्रिल की लंबाई लेनी है उसका आपको निशान लगाना है। तो फ्रिल की लंबाई मैं चार इंच की रखने वाली हूँ। ये तीन इंच की हमारी रेडी होगी क्योंकि दोनों साइड से हमारा सिलाई में भी जाएगा। तो इस तरह से पूरे राउंड में हमें चार इंच पर निशान लगाते जाना है। जो हमने सेंटर में राउंड शेप ड्रॉ किया है उसके बिल्कुल चारों साइड से हमें चार इंच पर निशान लगाते जाना है और एक और राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है चार इंच पर निशान लगाते हुए। इस तरह से निशान लगा देना है पहले चार इंच तक, उसके बाद हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। देखिए इस तरह से हम पूरा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी किसी भी एक साइड से हमें इसमें इस तरह से तिरछा राउंड शेप ड्रॉ करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से किसी भी एक साइड से इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद जो हमने राउंड शेप ड्रॉ किया है उसी के आगे हमें इस तरह से एक सीधी लाइन भी ड्रॉ कर लेनी है और इसी तरह से हमें इसकी कटिंग भी करनी होगी। जैसे हमने राउंड शेप ड्रॉ किया है और जो हमने लाइन ड्रॉ की है बिल्कुल उसी तरह से हमें इसकी कटिंग कर लेनी होगी। तो इस तरह से हमारी दो फ्रिल कट हो जाएंगी। अगर आपके पास स्टिच मशीन है तो आप एक फ्रिल भी कट कर सकते हैं, लेकिन दो फ्रिल कट करने से आपको इसमें स्टिच लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। देखिए इस तरह से मैंने फ्रिल को कट कर लिया है और ये हमारी दो फ्रिल है, ये कुछ इस तरह से नज़र आएंगी। तो ये जॉर्जेट वाला फैब्रिक है तो ये उल्टा और सीधा दोनों एक जैसा ही होता है। तो फ्रिल को हमें इसी तरह से रहने देना है और जो अंदर वाला राउंड वाला शेप है उसमें हमें सिलाई लगानी है और जो बाहर वाला राउंड वाला शेप है उसमें भी हमें सिलाई लगानी है। और ये जो हमने सीधी लाइन पर कट लगाया था वहाँ से हमें इसे खुला रखना है क्योंकि हम इसे पलटने वाले हैं।
और अंदर और बाहर राउंड शेप में हमें इसमें सिलाई लगानी है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से। तो देखिए मैंने इस तरह से इसमें सिलाई लगा दी है पूरे ही राउंड शेप में और यहाँ से मैंने खुला रखा है। अभी हम इसमें छोटे छोटे कट लगाएंगे। जहाँ पर भी हमने सिलाई लगाई है वहाँ पर हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं इस तरह से। तो देखिए मैंने कट लगा दिए हैं। अभी इसे हमें सीधी साइड पर पलटना है। तो आप किसी भी नुकीली चीज़ की मदद से इस फ्रिल को सीधी साइड पर आसानी से पलट सकते हैं। इस तरह से हमें सीधी साइड पर पलट देना है और पलटने के बाद हम इसे अच्छे से प्रेस से सेट कर लेंगे पूरी फ्रिल को। तो देखिए मैंने इसे प्रेस से सेट कर लिया है। इसे हम अभी टॉप पार्ट में अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें सीधा ही रखना है। तो पहले हम बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा निशान लगा लेंगे ताकि हमें पता चले फ्रिल कहाँ तक लगानी है। तो आप इस फ्रिल को दो तरीके से लगा सकते हैं, तो मैं आपको दोनों ही तरीके बताऊंगी। तो सबसे पहला वाला जो तरीका है, तो ये जो हमारी खुली हुई साइड है वहीं से हमें फ्रिल को अटैच करना है। तो नीचे वाला जो कोने वाला पार्ट है वो हमारा नीचे की साइड पर आएगा। तो देखिए यहाँ से जो खुली हुई साइड है वहीं से हम फ्रिल को लगाएंगे। तो ध्यान रहे ये फ्रिल हमारी राइट साइड पर ही लगनी चाहिए। तो पहला तरीका है आपको इस तरह से फ्रिल को लगाना है। तो फ्रिल को अपनी साइड रखना है और जो हमारा गला है उसके बिल्कुल किनारे पर हमें फ्रिल को इस तरह से रखना है और पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि बाद में हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। तो जो फ्रिल की अंदर वाली राउंड वाली किनारी है उसी को हमें अटैच करना है। तो देखिए जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहीं तक हमें फ्रिल को लगाना है। उसके आगे हम फ्रिल को नहीं लगाएंगे। जहाँ तक हमने निशान लगाया है बिल्कुल वहीं तक हमें बिल्कुल किनारे पर इस तरह से पिन से सेट कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगा देनी है और इस तरह से सिलाई लगा देंगे। और सिलाई लगाने के बाद इस फ्रिल को इस तरह से हमें सीधी साइड पर पलट देना है। तो ये अपने आप ही हमारी फ्रिल कवर हो जाएगी। और जो ऊपर से खुली हुई साइड है उसे भी हमें शोल्डर के साथ इस तरह से सिलाई लगा देनी है। उसके बाद ये जो नीचे वाली फ्रिल है उसे हम इस तरह से हल्का हल्का राउंड में घुमाएंगे तो ये अपने आप ही फ्रिल सेट हो जाएगी नीचे की तरफ से। तो ये हुआ पहला तरीका जो मैंने आपको बताया हुआ है। अभी मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगी। तो इस तरह से आप फ्रिल को अटैच करेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से अटैच हो जाएगी। नीचे की फ्रिल में हमें कोई भी सिलाई नहीं लगानी है। अभी मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। तो ये जो हमारी फ्रिल है और जो खुला हुआ हिस्सा है उसे इस तरह से ऊपर की साइड रखना है और इसके शोल्डर के ऊपर हम सिलाई बाद में लगाएंगे। तो इस फ्रिल को ऊपर से ही हमें इसमें सिलाई लगानी है।
तो इस फ्रिल को हमें इस तरह से ऊपर की तरफ ही रखना है, यानी कि बिल्कुल ऊपर से ही हम इसमें किनारे पर सिलाई लगाएंगे। तो फ़र्क सिर्फ इतना है कि इसकी सिलाई आपको किनारे से यानी कि ऊपर की तरफ से नज़र आएंगी। तो जहाँ तक हमने सेंटर में निशान लगाया है बिल्कुल वहीं तक हमें इसमें सिलाई लगानी है। सेंटर में जो हमने निशान लगाया है बिल्कुल वहीं तक ही हमें इसमें सिलाई लगानी है, नीचे सिलाई नहीं लगानी है। उसके बाद शोल्डर के ऊपर भी हम इस पट्टी को अटैच करते हुए सिलाई लगा देंगे और नीचे की फ्रिल को इस तरह से हल्का हल्का घुमाएंगे तो ये अपने आप ही सेट हो जाएगी। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें फ्रिल को हल्के से घुमाना है तो ये फ्रिल अपने आप ही सेट हो जाएगी, आपको कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो आप इन दोनों ही तरीके से फ्रिल को अटैच कर सकते हैं, दोनों ही तरीके से फ्रिल बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बैठ जाएगी। फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले वाले तरीके में आपकी सिलाई ऊपर की साइड नज़र नहीं आएगी और दूसरे वाले तरीके में नज़र आएगी। तो मैंने पहले तरीके से इस फ्रिल को अटैच कर लिया है और ऊपर से भी मैंने सिलाई लगा दी है और ये जो नीचे वाली फ्रिल है उसे हम इस तरह से सेट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारी फ्रिल नज़र आएगी। अभी एक पार्ट को हमें सीधा रखना है, यानी कि फ्रंट पार्ट को सीधा रखना है और बैक वाला पार्ट उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो सिंपली हमें स्लीव को उल्टा रखना है और सेंटर से ही हमें स्लीव को अटैच कर देना है सिलाई लगाते हुए। सेंटर से स्लीव को अटैच करते हैं तो स्लीव हमारी परफेक्ट तरीके से बैठ जाती है। उसके बाद जो स्लीव की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर भी हम स्लीव को सेंटर से ही रखते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। उसके बाद जो हमारी स्लीव की बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। इस तरह से स्लीव की बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए हम इसमें सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है और स्लीव की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। तो दोनों ही स्लीव को मैंने अटैच कर लिया है। अभी हम टॉप पार्ट को उल्टा कर लेंगे और साइड से दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। दोनों ही साइड से दो इंच का गैप रखते हुए हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो अस्तर की जो बॉर्डर है उसे भी हम डबल फोल्ड करते हुए पहले सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ही हमारा वन side frill top बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और share ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ इसे subscribe कर लीजिए।
और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.